हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप दोस्तों? मैं आपका दोस्त समीर आज आपके लिए लाया हूँ Story writing. दोस्तों, Story writing एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा मुश्किल कर दिया गया है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि इतनी अच्छी उनकी ग्रामेटिकल नहीं नहीं है और ग्रामर ना होने की वजह से उन्हें काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है अपनी ट्रांसलेशन बनाने के लिए। और इतनी बड़ी स्टोरी डेढ़ सौ से दो सौ वर्ड पूछना, वो भी दस नंबर में, एक बहुत बड़ी समस्या आ चुकी है। बच्चे लिख नहीं पाते और लिखते भी तो गलत लिखते हैं और उसके बाद फिर उसे छोड़ देते हैं। तो दस नंबर बहुत मायने रखते हैं सत्तर या साठ नंबर के पेपर में से। तो आज मैं आपको वही बताऊंगा। तो प्लीज़ मेरे पहले तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर उसको वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और आपको उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। और देखिए लास्ट तक मेरी वीडियो देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, क्या है ये। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये सेक्शन बी का है, ये सेक्शन बी में आता है ये, और ये Story writing है। Story writing स्पेलिंग थोड़ी टी इसमें मिस है, समझ आता हूँ मैं आपसे। तो यहाँ पर सेक्शन बी है और Story writing है ये। क्वेश्चन नंबर आपका ये जो आता है ये फोर्थ आता है शायद, फोर्थ जी, फोर्थ क्वेश्चन नंबर आता है सेक्शन बी में। दस नंबर का होता है। वर्डिंग लगभग इसकी डेढ़ सौ से दो सौ वर्ड आपको लिखने होंगे इसमें। तो दोस्तों कई तरीके से देखने को मिलती है ये। तो वैसे तो इसका कोई फॉर्मेट अक्सर है नहीं, लेकिन फिर भी मैंने थोड़ा बहुत इसमें जुगाड़ लगाया है और थोड़ा अगर टीचर उसमें नंबर दे दे तो बहुत सही रहेगा। इसमें देख सकते हैं कि कोशिश कर लेते हैं। तो शुरू करते हैं, देखते हैं क्या लिखा है इसमें हमने। हाँ जी, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ी बहुत लाइनें लिखी हैं ताकि शुरुआत हो सके। बाकी अगर आप बाकी थोड़ा काम आप करोगे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। देखते हैं क्या है। तो मैंने स्टोरी को इस ढंग से रखा है ताकि वो थोड़ी सी मैच खा जाए उससे, वो किस ढंग से होगी देखते हैं। This story is very pleasant, यानी कि जो ये स्टोरी है बहुत ज़्यादा सुहावनी, प्लेसेंट है, मज़ेदार है। इन दिस स्टोरी, स्टोरी के अंदर देयर इज़ वन सिचुएशन, हर हर, हर स्टोरी में सिचुएशन तो होगी ज़रूर, इसलिए याली जो लाइन है लिखी गई है। इन विच, जिसमें एक करेक्टर, एक करेक्टर है, चरित्र है, who is chief figure in the story, जो कि मुख्य कलाकार है स्टोरी का, वो मुख्य कलाकार है स्टोरी का। As we come to know, जैसा कि हमें पता चलता है, थ्रू मतलब जरिए, दिस स्टोरी, इस स्टोरी के द्वारा जैसा कि हमें पता चलता है। हेयर इज सस्पेंस, जाहिर सी बात है स्टोरी में सस्पेंस ही दे देते हैं क्योंकि अधूरी छोड़ते हैं, कहते हैं कंप्लीट करो, तो ये सस्पेंस ही है। हेयर इज सस्पेंस, एक सस्पेंस है। What makes to story entertaining, जो स्टोरी को क्या बनाता है, इंटरटेनिंग, मज़ेदार बना देता है, ये suspense. All readers like it, सभी पढ़ने वालों ने इसको पसंद किया है। The story based on a situation, यानी कि जो स्टोरी है कि किसी एक सिचुएशन पर आधारित है।
Which is related to human life, जो कि किससे ज़्यादा रिलेटेड है, किससे संबंधित है, ह्यूमन लाइफ। सारी कहानियाँ ह्यूमन लाइफ से ही होती हैं। There is some point below the story, कुछ पॉइंट दे रखे हैं आपको नीचे स्टोरी में, ये वो वाली है जो पॉइंट, जो पॉइंट नीचे दिए हुए होते हैं। तो there is some point below story. All points are essential, सारे पॉइंट क्या है, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जब नीचे डब्बे वगैरह में या कोई अलग से लाइनें होती हैं तो, तो उसमें लिख देते हैं। तो all points are essential. Main character played, जो मेन करेक्टर है उसने निभाया है आउटस्टैंडिंग रोल, बहुत बढ़िया रोल निभाया है उसने। इसमें ही या शी अपने हिसाब से चेंज करेंगे, अगर लड़का है तो ही, लड़की है तो शी। वाज हाईलाइटेड, हाईलाइटेड मतलब उसे दिखाया गया है एज ए हीरो। अगर वो लड़का है, लड़की कहानी है तो हीरो लिखो, लड़की कहानी है तो हीरोइन लिखो। तो देखिए कुछ लाइनें पर्सन के बारे में जो कुछ पॉइंट दे रखे होते हैं उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आपको ये पॉइंट लिखने हैं। अगर उसमें दे रखे हैं पॉइंट तो आपको उसी में से यूज़ कर करके लिखने हैं। तो बहुत ज़्यादा आपको पॉइंट लिखने पड़ेंगे यहाँ पे इस वक्त, क्योंकि ज़्यादा बड़ी स्टोरी हो नहीं पाई है ये। तो आपको वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइनें खुद लिखनी पड़ेंगी, थोड़ी कोशिश करनी पड़ेगी, कम से कम कुछ तो मार्क्स यहाँ पे मिलेंगे आपको, खाली छोड़ने से तो बेटर है ये। तो आप इसमें क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी तरफ से कोशिश करेंगे, उसी सेंटेंस का यूज़ करेंगे और पॉइंट उठाइएगा। अगर पॉइंट नहीं है स्टोरी बनाने के लिए करें तो आपको लिए थोड़ा काम मुश्किल हो जाएगा, उस वक्त आपको थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ेगा, सोच सोच के लिखना पड़ेगा थोड़ा वो। तो लास्ट में आगे देखिए एक लाइन कही गई है यहाँ पर, एबोव स्टोरी वाज ट्रमेंडियस, यानी कि जो ऊपर की स्टोरी है लास्ट में आगे कहेंगे ये लाइन, ट्रमेंडियस बहुत बढ़िया है, कातिल है, that all appreciate of it, कि सभी ने इसे पसंद किया है, तारीफ़ की है। इट कंक्लूडेड दैट, और ये निष्कर्ष निकलता है कि जो एबोव स्टोरी इज एप्ट, यानी कि ऊपर की जो स्टोरी है क्या थी, एप्ट, एप्ट मतलब उपयुक्त, ठीक ठाक थी, उचित थी। तो ये देखिए आप, मैंने ज़्यादा बड़ा नहीं है, नॉर्मल ही है, साठ से सत्तर वर्ड देख सकते हैं आप, पचास से साठ वर्ड है यहाँ पे। और अब मैं आपको दिखाता हूँ क्वेश्चन किस ढंग से है और किस ढंग से उसको कर सकते हैं। तो देखिए ये अब ज़्यादातर इमेज आती हैं और देख सकते हैं develop a story, short story with the help of given visual starting lines, यानी कि आपको एक विजुअल पिक्चर दे रखी है और उसमें स्टार्टिंग की लाइनें दे रखी है शायद। Give a suitable title to your story, और यहाँ पे आप टाइटल पूछने का भी थोड़ा ट्रेंड चल चुका है। स्टोरी तो लिखो लेकिन उससे पहले टाइटल भी लिखना पड़ेगा आपको, और मोरल है वो तो और बढ़िया है, तो आपको यहाँ पे वो भी लिखना पड़ सकता है। तो अब इस इमेज को देख के क्या हो सकता है, इस इमेज को देख के आपको कुछ थॉट क्रिएट करनी और बनानी है, वरना वही जैसे मैंने बताया है किस ढंग से करना है देख लेते हैं। आपको ये स्टोरी लिख देनी है, ये ऐसा ऐसा है, उसके बाद यहाँ पे लाइन है, वहाँ से इमेज से धीरे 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 हम वहाँ से उठा लेंगे। देखते हैं दूसरी कैसी है। जी हाँ, तो देख सकते हैं यहाँ पर क्या कह रहा है ये। फोर्थ है question number, Tarun started writing.
तो तरुण ने शुरू करी एक लिखना एक स्टोरी, बट लेकिन आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, ही कुड नॉट कंप्लीट, उसे पूरी नहीं कर सका स्टोरी को। कंप्लीट स्टोरी, जो कंप्लीट स्टोरी थी उसकी, on the basis of beginning sorry beginning given below, यानी कि जो उसकी स्टोरी है, उसकी जो बेसिक स्टोरी है उसे हमें पूरा करना है अपने शब्दों में। Give the story a suitable title, और जहाँ तक हो सके भाई उसे टाइटल भी दे दो, उसका नाम भी लिख दो। और 200 से 250 वर्ड लिखना चाहिए इसमें, 200 से 250 और बढ़ गए तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको लिखना है यहाँ पे दोस्तों, ध्यान रखना है 200 से 250 वर्ड, यानी कि दो पेज, जैसा कि अभी मैंने करेक्टर आपको लास्ट वीडियो में अपना कराया था। तो आपको बहुत ज़्यादा लिखना है इसमें, लेकिन शुरुआत पहले होना ज़रूरी है। तो आपको क्या करना है, पहले स्टोरी चाहे मेरे वाले पॉइंट ले लीजिए आप, और उस पॉइंट के बाद फिर आप अपनी थॉट रख सकते हैं, और लास्ट में आके मेरी वाली वही वाली लाइन आप लास्ट में लिख सकते हैं। तो इस ढंग से भी आ सकती है। और ये कह क्या रहा है, कौन सी स्टोरी पूछ रहा है, देख लेते हैं ये भी। वंस अपॉन ए टाइम, एक बार की बात है, the lion the king of forest, यानी कि जो शेर है वो जो कि जंगल का राजा है, वाज सेलिब्रेटिंग, मना रहा था हिज बर्थडे, अपना बर्थडे मना रहा था। ऑल द एनिमल्स, सारे एनिमल्स एंड बर्ड्स, जो कि चिड़िया थे पक्षी, the forest were participated in the function, इस फंक्शन में पार्टिसिपेट किया। आगे अब ये डॉट डॉट करा, इसका मतलब आगे, तो आप वाली लाइन लिख सकते हैं मेरी वाली, और उसके बाद आप अपनी तरफ से थॉट बना के लिख सकते हैं। इस तरह से आपकी पूरी हो जाएगी। चलिए देखते हैं और कौन सी तरीके से आ सकती है। जी हाँ, देख सकते हैं question number four, develop a story in about दो सौ ढाई सौ वर्डों में, words also given give a suitable title, यानी कि यहाँ पर एक स्टोरी आपको कंप्लीट करनी है और टाइटल भी देना है, मोरल हो सके तो मोरल भी दे दीजिए। तो write a short story in your words, अपने शब्दों में एक शॉर्ट स्टोरी लिखनी है, बाय कंटिन्यूइंग बाय फॉलोइंग, जो नीचे लिखे थे उसको आपको आगे बढ़ाना है। I jumped out of the bed at midnight, कि मैं अपने बेड से जंप करा मैंने आधी रात में। अब आगे कोई भी रीज़न बता सकते हो, चोर देखा या किसी तरह का कोई वो तो आपको दिखाई दिया या कोई चीज़ थी, तो उसे आपको थॉट बना देना है कहीं पे, और आप मेरी स्टोरी वाली लिख सकते हैं उसमें। तो आप स्टोरी को शुरू में लिख सकते हैं, अगर आपको लगभग शुरुआत तो करनी है तो शुरुआत में तो आपको इतनी थॉट बनेगी नहीं, तो आप इसको लाइनों को लिख सकते हैं काफ़ी हद तक, उसके बाद अपने वाले पॉइंट यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि something is better than nothing, कुछ तो कम से कम टीचर वो आपको मार्क्स देगा कि बच्चे ने कुछ लिखा है।
तो हालांकि काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, स्पेशली वीकर स्टूडेंट्स के लिए जिसकी ग्रामर बिल्कुल ज़ीरो है, तो लिख नहीं पाते, लेकिन फिर भी ये काफ़ी अच्छा फॉर्मेट है, आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो ये थी Story writing. बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे स्टूडेंट्स के, प्लीज़ सर Story writing पे कोई कोई वीडियो बनाइए। तो बड़ी मुश्किल से मैं आपको लेट नाइट काफ़ी बना रहा हूँ ये। तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अगर आपको ये पसंद आई हो, और इसे आप यूज़ कर सकते हैं अपने एग्ज़ाम में, और टीचर आपको नंबर दे सकता है इस पर, और डेफिनेटली देगा अगर आपका पैटर्न सही है और कंटेंट सही है, डेफिनेटली देगा आपको, इससे बेफिक्र लीजिए आप। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.